जब इंदौर में दिगंबर आचार्य की हत्या को आत्महत्या का रूप दिया गया, उसी समय जैन समाज को संभल जाना चाहिए था। बारीकी से खोजबीन होनी चाहिए थी या फिर उस आत्महत्या के रूप में छिपी हत्या की भी सीबीआई जांच की मांग होनी चाहिए थी। पर हमने उस हत्या को बिल्कुल हल्के में लिया और बात को आई गई करके छोड़ दिया। इस हत्या को भी यानी आचार्य काम कुमार नंदी जी की हत्या को भी हम हल्के में ही लेते अगर ये हत्या बर्बरतापूर्वक दिल दहलाने वाली ना होती तो, उनके शरीर के इतने टुकड़े न होते तो, इलेक्ट्रिक शॉक वाली बात सामने नहीं आती तो। इंदौर की हत्या के तार कहीं इस हत्या से तो नहीं जुड़े हैं? जिस तरह से आए दिन इतने साधु साध्वियों के एक्सीडेंट हो रहे हैं, कोई तो एक्सीडेंट के तुरंत बाद प्राण त्याग देते हैं तो कोई गंभीर चोट से ग्रस्त हो जाते हैं। आज से पहले कभी किसी भी साधु के साथ ऐसा नहीं होता था, तो फिर अचानक से साधु साध्वियों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? हर थोड़े दिन में एक न्यूज़ आती है, कभी साध्वियों का एक्सीडेंट हो गया तो कभी साधुओं का, तो कभी पूरा ग्रुप ही एक्सीडेंट की चपेट में आ गया। ये सब क्या हो रहा है? जब दिगंबर महाराज की इंदौर में आत्महत्या की बात सामने आई तो कई प्रश्न उठने चाहिए थे कि क्या कभी कोई साधु आत्महत्या कर सकता है? क्या एक साधु इतना कमज़ोर होता है? क्या एक साधु के पास आत्महत्या करने की कोई वजह होती है? जब संसार को ही छोड़ दिया तो आत्महत्या का क्या कारण रह जाता है? आत्महत्या संसारी लोग करते हैं, संसार से परेशान होकर। दिगंबरत्व ही एक इतना बड़ा कदम है कि वहाँ आत्महत्या जैसी कायरता के लिए कोई अवकाश नहीं रहता। न हम आत्महत्या की गहराई में गए, न हमने मूल कारण जानने की कोशिश की, न कातिलों को पकड़ा। बस आत्महत्या का शोर मचाया और बात को डब्बे में बंद कर दिया। उसका ही परिणाम है ये दूसरी हत्या। इस बार इसको हल्के में लिए तो जैन समाज को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। क्या आपको नहीं लगता दिगंबर श्वेतांबर को अब एक हो जाना चाहिए, सारे मतभेद और मनभेद भुलाकर? अपनी राय कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।